बालों की अच्छी ग्रोथ के लिए, बालों को हेल्दी बनाने के लिए, बालों को मजबूत बनाने के लिए, स्कैल्प को हेल्दी बनाने के लिए, ईची स्कैल्प से छुटकारा पाने के लिए, या बाल अगर बार-बार झड़ते हैं या हर मौसम झड़ते हैं तो उसको आप किस तरीके से रोक सकते हैं, किस तरीके से आप अपने बालों के झड़ने की समस्या को ख़त्म कर सकते हैं या बालों को लंबा कर सकते हैं। आज दोस्तों मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक ऐसी रेमेडी, एक ऐसा नुस्खा जिसका इस्तेमाल जब आप करेंगे उसके पहले दिन से ही आपको इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा। इसको इस्तेमाल करते ही आपको बहुत ही ज़्यादा इसके बेनिफिट्स मिलने वाले हैं दोस्तों। तो आज हम बात कर रहे हैं टी की, यानी कि चाय पत्ती। सो गाइज़ ये है चाय पत्ती पाउडर जिसे आपको बनाना है घर पे मिक्सर में ग्राइंड करके। सो ये चाय पत्ती पाउडर आप कोई भी ले सकते हैं, जो भी आप इस्तेमाल करते हो अपने घर में। चाय में बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशंस, प्रोटीन्स एंड विटामिन्स होते हैं। चाय हमारे बालों को हेल्दी बनाती है, स्कैल्प को मजबूती प्रदान करती है, स्ट्रेंथ देती है। इसके अलावा चाय आपके सफ़ेद होते बालों को पूरी तरीके से काला भी करती है। ये हमारे ग्रे हेयर के लिए, white हेयर के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। इसके अलावा आपके बाल लगातार झड़ रहे हैं या बालों की ग्रोथ बिल्कुल नहीं हो रही है तो उसके लिए तो बहुत ही ज़्यादा ये असरदार है, बहुत ही रामबाण नुस्खा है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना, कैसे इसे बनाना है। सो सबसे पहले हमें यहाँ पे ले लेना है एक क्लीन बोल, ड्राई होना चाहिए, सूखा हुआ। और आपको इसे इस्तेमाल तब करना है जब आप अपने हेयर को वॉश करने जा रहे हो। जिस दिन भी आप अपने बालों को धुलने जा रहे हो उसके पहले आपको इसे इस्तेमाल करना है। सो गाइस इसमें सबसे पहले हम ऐड करेंगे चाय पत्ती पाउडर, जो कि आपको यहाँ पे सिर्फ एक चौथाई चम्मच चाय पत्ती पाउडर का लेना है। इसके बाद आपको इसमें ऐड करना है एक चौथाई चम्मच के बराबर कोकोनट ऑयल, नारियल का तेल। नारियल का तेल हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है हमारे बालों के लिए, हमारे बालों की ग्रोथ के लिए, बालों के झड़ने टूटने की समस्या को लेकर के, बालों के ड्राई होने से लेकर के, या आपके बाल बहुत ज़्यादा फ्रिजी हैं, डैमेज हैं तो उनको रिपेयर करने के लिए ये आपके ब्लड सर्कुलेशन को भी तेज़ी से बढ़ाता है। इसके अलावा ये आपके सफ़ेद होते बालों को काला भी करता है। सो आपको यहाँ पे एक चौथाई चम्मच के करीब नारियल का तेल ऐड कर लेना है।
एंड लास्ट आपको इसमें ऐड करना है Shampoo. तो कोई भी Shampoo, चाहे आपके पास हर्बल Shampoo हो या जो Shampoo आप अपने डेली बेस में यूज़ करते हैं, उसे आपको यहाँ पे ऐड करना है। तो Shampoo की जो क्वांटिटी है वो आपको अपने बालों के अकॉर्डिंग रखनी है, यानी कि अगर आपके बाल लंबे हैं तो आप इसकी क्वांटिटी को बढ़ाइए, अदरवाइज़ आप इसे एक से डेढ़ चम्मच ही यहाँ पे रखिए। सो गाइस, एक चम्मच यहाँ पे Shampoo को ले लेंगे और हम इसमें ऐड कर देंगे। एंड इसके बाद आपको इसे मिक्स कर लेना है अच्छे से। सो ये जो आपका पैक है ये बन के रेडी हो गया है। आपको इसे लगाना कैसे है, जब आप हेयर वॉश करने जा रहे हो तो उसके पहले आपको अपने बालों को अच्छे से कॉम कर लेना है और डीटैंगल करते हुए आपको बालों की जड़ों में इसे लगाना है, रब करना है और छोड़ देना है 10 मिनट के लिए। 10 मिनट के बाद आपको वॉश कर लेना है नॉर्मल ठंडे पानी से, गर्म पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगर आप गर्म पानी इस्तेमाल करते हैं तो आपके पोर्स जो हैं, जो स्कैल्प के जो पोर्स हैं, जड़ हैं, वो आपके ओपन हो जाएंगे और अगर वो बंद नहीं होंगे तो अगेन से आपके बालों में धूल, मिट्टी, पॉल्यूशन भर जाएगी, गंदगी भर जाएगी। सो इसके लिए आपको हमेशा बालों को ध्यान रखिए कि ठंडे पानी से ही वॉश करना चाहिए। गर्म पानी करने से बाल ज़्यादा झड़ते टूटते हैं और बाल बहुत जल्दी ड्राई होने लगते हैं। सो आपको इसे इस्तेमाल करना है हफ्ते में दो बार जब आप अपने हेयर को वॉश करने जा रहे हो। इसे बना करके नहीं रखना है, जब भी आप हेयर वॉश करने जा रहे हो तो तब आप इसे बनाइए एंड इस्तेमाल कीजिए। बालों की जड़ों से लेकर के बालों के झड़ने टूटने, बालों की सफ़ेद होने की समस्या को ये बहुत ही आसानी से दूर करेगी। बहुत ही असरदार नुस्खा है, इसका इस्तेमाल कीजिए और अपने फीडबैक मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। चलिए फिर से मिलते हैं एक अनदर वीडियो के साथ। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Bye bye, take care.